वैसे ये है मेरे पास Samsung Galaxy A34 5G smartphone और यहाँ पर यह रहा 48 मेगापिक्सल्स का ट्रिपल रियर कैमरा। आपको मैं इसी स्मार्टफोन के इसी वीडियो में कुछ कैमरा के सेटिंग्स बताऊंगा दोस्तों, बेहतरीन सेटिंग्स बताऊंगा आपको बेहतरीन शॉट्स के लिए। तो आप है ना इस वीडियो को एंड तक देखना। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करके रख लेना आने वाले स्मार्टफोन के ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए कैमरा ऐप को ओपन करते हैं। एक एक फीचर आपको मैं एक्सप्लेन करके बताऊंगा ये क्या काम करता है और ये क्या काम करता है बोलकर। तो चलिए कैमरा ऐप ओपन करते ही सबसे पहले आपको यहाँ पर मिलता है फन मोड। इसमें आप यहाँ पर फन शॉट्स ले सकते हैं। ये देख लीजिए, यहाँ पर फनी शॉट्स लेना चाहे आप यहाँ पर ले लेना। इसके बाद आप यहाँ पर जूम करना चाहे तो आप इसमें टेन एक्स तक जूम कर सकते हैं। आपको यहाँ पर ज़ीरो डॉट फाइव पर क्लिक करेंगे आप तो ये वाइड एंगल भी हो जाता है। ये वाइड एंगल क्या होता है इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर मिलता है जो फोटो आप क्लिक कर रहे हैं वो किस साइज़ में आना चाहिए फ़ोटो, वो फ़ोटो का साइज़ आप यहाँ पर रख सकते हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पर मिलता है टाइमर, आप दो सेकंड से लेकर दस सेकंड्स तक कर सकते हैं, पाँच सेकंड्स भी कर सकते हैं। आपने टू सेकंड्स कर लिया तो फोटो क्लिक करते वक्त में इस तरह से दो सेकंड्स का टाइम आएगा, उसके बाद में ऑटोमेटिक फ़ोटो क्लिक हो जाता है। तो चलिए उसके बाद आते हैं यहाँ पर पोर्ट्रेट मोड में। यहाँ से आप बैकग्राउंड को ब्लर करके फ़ोटोज़ ले सकते हैं। इसके अलावा एक बार आप टैप करके इसकी लाइटिंग को ज़्यादा और टैप करके लाइटिंग को कम कर सकते हैं। अगर आप ऐसी जगह पर हैं वहाँ पर लाइटिंग बहुत कम है तो आप इसको ज़्यादा कर लेना, और आप ऐसी जगह पर हैं वहाँ पर लाइटिंग बहुत ज़्यादा है तो आप इसको कम कर लेना। और जो बैकग्राउंड ब्लर हो रहा है उसके कैपेसिटी को आप यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद आप इस पर क्लिक करके यहाँ पर स्किन को स्मूथ कर सकते हैं, मतलब अपने फेस को ब्यूटी कर सकते हैं। स्किन स्मूथनेस आता है, ये कितना ब्यूटी होना चाहिए आपका फेस, उसकी कैपेसिटी को कम कम ज़्यादा करते हुए आप यहाँ पर कर सकते हैं इसको सेट। इसके अलावा आप जो फोटो क्लिक कर रहे हैं वो फोटो का साइज़ किस साइज़ में आना चाहिए वो कर सकते हैं, और आप टाइमर भी इसमें सेट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर हम सेटिंग के आइकन पर क्लिक करके बाद में आएंगे, यहाँ पर ये रहा पोर्ट्रेट मोड, ये हो गया। तो चलिए नेक्स्ट आते हैं यहाँ पर फोटो मोड में। ये नॉर्मल मोड है दोस्तों, फोटो मोड आप इसमें एनी टाइम फोटोज़ ले सकते हैं। आप यहाँ पर जूम करना चाहे तो आप इसमें कर सकते हैं टेन एक्स तक जूम, और आपको इसमें मिलता है वाइड एंगल भी मिलता है दोस्तों। यहाँ पर ये इस तरह से पिंच करेंगे तो आप ये वाइड एंगल हो जाता है। इसके अलावा यहाँ पर ज़ीरो डॉट फाइव पर हम क्लिक करेंगे तो ये भी हो जाता है वाइड एंगल। ये वाइड एंगल क्या है आपको मैं अभी एक्सप्लेन करके बताऊंगा। अब मान लो चार लोग फ़ोटो ले रहे हैं, यहाँ पर कैमरा के सामने चार लोग खड़े हैं, कैमरा मैन यहाँ पर खड़ा है, तो कम जगह होने की वजह से कैमरा में दो ही लोग दिख रहे हैं, पीछे हटने के लिए जगह भी नहीं है। तो उस वक्त क्या करेंगे, हम वाइड एंगल लेंगे। तो वाइड एंगल लेने के बाद चार लोग नहीं, उसी कम जगह में छः लोग भी दिखेंगे या उससे भी ज़्यादा भी दिख सकते हैं। तो ये हो गया वाइड एंगल। इसके अलावा टैप करके इसके लाइटिंग को कम ज़्यादा और आप कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ से आप इसको स्कैन कर सकते हैं तो ये फ़ोटो क्लिक हो जाता है। ये देख लीजिए कुछ इस तरह से आप इसको स्कैन करके यहाँ पर फ़ोटोज़ ले सकते हैं। यहाँ पर चलिए इसके बाद यहाँ पर इस पर क्लिक करके आप फ़िल्टर्स लगा सकते हैं। यहाँ पर जो फ़िल्टर आपको अच्छा लगे वो फ़िल्टर्स लगा कर आप यहाँ पर फ़ोटोज़ ले सकते हैं। फ़िल्टर की कैपेसिटी को आप यहाँ पर कम ज़्यादा कर सकते हैं। फेस पर क्लिक करके इसको ऑफ है तो इसको ऑन करके यहाँ पर अपने फेस की ब्यूटी के रिगार्डिंग कुछ सेटिंग्स कर सकते हैं। यहाँ पर स्मूथ कर सकते हैं, टोन कर सकते हैं और यहाँ पर इसके अलावा और भी आपको यहाँ पर बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं फेस ब्यूटी के रिगार्डिंग। तो चलिए इसके अलावा आप इस पर क्लिक करके यहाँ पर मोशन को ऑन कर सकते हैं, मोशन फोटो ऑन। आप मोशन फोटो को ऑन करेंगे तो आप फ़ोटो लेते वक्त में फ़ोन को हिलाएंगे तो ऐसा लगेगा कि आपने फ़ोन को हिलाया नहीं, मतलब आपका फ़ोटो एक बेहतरीन फ़ोटो क्लिक होकर आएगा। मोशन फ़ोटो को ऑन करेंगे तो ये यहाँ से इसको आप ऑन ऑफ कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी के हिसाब से। इसके अलावा आप जो फ़ोटो क्लिक कर रहे हैं वो फ़ोटो का साइज़ आप रिसाइज़ कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी के हिसाब से। ये हो गया। इसके बाद आप टाइमर भी सेट कर सकते हैं इसमें भी। और चलिए यहाँ पर आप नॉर्मल मोड में आएंगे तो आपको यहाँ पर फ्लैश लाइट का फीचर भी मिलता है। आप ए पर सेट करेंगे तो रात में फ़ोटोज़ क्लिक करते वक्त में फ्लैश लाइट ऑन हो जाता है। आप इसको इस पर सेट करेंगे तो जब भी आप फ़ोटो लेते हैं, रात हो दिन हो, ये फ्लैश लाइट ऑन होता है। ये हो गया दोस्तों। इसके बाद नेक्स्ट आते हैं यहाँ पर वीडियो मोड में। आपको वीडियो रिकॉर्डिंग करना है तो आना होगा इस वीडियो मोड में। आप यहाँ पर जूम करना चाहे तो आप टेन एक्स तक जूम कर सकते हैं और आपको इसमें वाइड एंगल भी मिलता है, ये भी अच्छी बात है वीडियो मोड में भी। इसके अलावा आप यहाँ पर इसके ऊपर टैप करके यहाँ पर लाइटिंग को ज़्यादा और कम कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी के हिसाब से। इसके अलावा आप इस पर क्लिक करके फ़िल्टर्स भी यूज़ कर सकते हैं वीडियो रिकॉर्डिंग करते वक्त में, यहाँ पर कैपेसिटी को कम ज़्यादा करते हुए। इसके अलावा आप इस पर क्लिक करके रेजोल्यूशन रख सकते हैं, यहाँ पर जितना चाहे उतना कर सकते हैं। आप नॉर्मल मोड में रहकर यहाँ पर ultra H D thirty F P S में कर सकते हैं। और इसके अलावा आप यहाँ पर H D thirty F P S पर करेंगे तो आप इसमें वाइड एंगल में भी ले सकते हैं। आप ultra H D wide angle में नहीं ले सकते दोस्तों। ये हो गया आ, अपने मर्ज़ी के हिसाब से इसको कर लेना। इसके बाद यहाँ पर जो फ़ोटो मतलब जो वीडियो रिकॉर्डिंग हो रहा है उसका साइज़ आप यहाँ पर रिसाइज़ कर सकते हैं। और ये आ, सुपर स्टडी होता है, ये क्या है मतलब आप इसको सुपर स्टडी को ऑन करके वीडियो रिकॉर्डिंग करेंगे और फ़ोन को हिलाते हैं तो आपका वीडियो शेक नहीं होगा, ऐसा लगेगा कि आपने फ़ोन को हिलाया ही नहीं। इस तरह से आप इसको कर सकते हैं और बाकी टाइम इसको ऑफ रख सकते हैं। और यहाँ पर फ्लैश लाइट का फीचर है, एक बार इसके ऊपर क्लिक करके इस पर सेट करेंगे तो वीडियो रिकॉर्डिंग करने से पहले ही ये फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है। यहाँ पर आप इसको ए पर सेट करेंगे तो रात में वीडियो रिकॉर्डिंग करते वक्त ये फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है और आप इस पर सेट करके इसको ऑफ कर सकते हैं। ये रहा दोस्तों। और इसके अलावा नेक्स्ट आते हैं यहाँ पर मोर में, यहाँ पर आपको मिलता है प्रो। इस प्रो मोड में आप आकर डीएसएलआर कैमरा के कुछ सेटिंग्स करके फ़ोटोज़ ले सकते हैं अपने लाइटिंग कंडीशन के हिसाब से। इसको कम ज़्यादा कर लेना। आईएसओ है, शटर स्पीड है, ईवी है, focus, auto focus, manual focus है और यहाँ पर वाइट बैलेंस है। ये सारे सेटिंग्स आप यहाँ पर कर सकते हैं दोस्तों, जो डीएसएलआर कैमरा में होते हैं। इसके बाद इसी मोड में आने के बाद आपको यहाँ पर प्रो वीडियो भी मिलता है, मतलब आप ये डीएसएलआर कैमरा की कुछ सेटिंग्स करके वीडियो रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। ये सारे स्मार्टफोन में नहीं होता दोस्तों, ये वीडियो और फोटोज़ के लिए सारे स्मार्टफोन में सिर्फ फ़ोटोज़ के लिए इतना ही होता है। इस स्मार्टफोन में ये वीडियो के लिए भी मिलता है आपको फीचर, प्रो फीचर, ये यूज़ कर लेना। आप टेन एक्स तक जूम कर सकते हैं, आपको इसमें वाइड एंगल नहीं मिलता। और चलिए यहाँ पर auto focus, manual focus, I S O, shutter speed, E V, ये सारे सेटिंग्स कर लेना दोस्तों। तो चलिए यहाँ पर आते हैं वापस से मोर में। आपको यहाँ पर मिलता है सिंगल टेक, यहाँ से आप सिंगल टेक शॉट्स ले सकते हैं। वापस से मोर में आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है दोस्तों नाइट, मतलब आप रात में फ़ोटोज़ लेते हैं तो आपको आना होगा इस नाइट मोड में बेहतरीन फ़ोटोज़ के लिए। आप नाइट मोड में एक बेहतरीन फ़ोटोज़ ले सकते हैं। और आप यहाँ पर जूम करना चाहें नाइट मोड में तो आप टेन एक्स तक जूम कर सकते हैं। आपको यहाँ पर वाइड एंगल भी इसमें मिलता है। इसके अलावा आप जो फ़ोटो क्लिक कर रहे हैं वो फ़ोटो का साइज़ भी आप रीसाइज़ कर सकते हैं और यहाँ से आप टाइमर भी सेट कर सकते हैं। तो ये रहा, इसके लाइटिंग को आप ज़्यादा और टाइम इसके ऊपर क्लिक करके लाइटिंग को कम भी कर सकते हैं। वापस से चलिए इसी मोड में आने के बाद देखते हैं और क्या है, पैनोरमा है। ये क्या है, अब मान लो बहुत ही बड़ा प्लेस है, अब पूरे प्लेस को एक ही फ़ोटो में लेना चाहते हैं तो पैनोरमा में आकर शूटर बटन पर क्लिक करके धीरे धीरे पूरे प्लेस को बता देना है, तो पूरा प्लेस एक ही फ़ोटो में आ जाता है दोस्तों। ये हो गया। इसके बाद वापस इसी मोड में आने के बाद यहाँ पर आपको मिलता है माइक्रो, मतलब आप कोई भी चीज़ को डिटेल्स में देखना चाहते हैं तो एग्जांपल आपको मैं करके बताऊंगा। अभी फ़िलहाल ये नॉर्मल मोड है। अभी यहाँ पर मैं कैमरा के सामने पूरा लेकर गया हूँ उंगली, ये अभी ब्लर दिख रहा है। अभी मैं उंगली को उतना ही रखूँगा। अभी यहाँ पर मैं आऊँगा प्रो में, मतलब मैक्रो में, तो अभी देख सकते हैं ये दिख रहा है डिटेल में, ये ब्लर नहीं दिख रहा है। अभी इतना ही रखूँगा उंगली को मैं, ये देख सकते हैं हाथ मैं नहीं हिला रहा हूँ, अभी ये देख सकते हैं ब्लर दिख रहा है। तो आप ये मैक्रो शॉट्स ले सकते हैं। वापस से इसी मोड में आने के बाद सुपर स्लोमो आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, एक्स्ट्रा ऐप लेने की ज़रूरत नहीं, एडिटिंग करने की ज़रूरत नहीं, आप इसमें ही कर सकते हैं। वापस से मोड में आने के बाद आप यहाँ पर स्लो मोशन के भी वीडियोस ले सकते हैं। और चलिए आप यहाँ पर हाइपर लैप्स भी शॉर्ट्स ले सकते हैं यहाँ से। और वापस से चलिए यहाँ पर फोटो मोड में आते हैं, सेटिंग के आइकन पर क्लिक करके सेटिंग्स में आते हैं और नीचे यहाँ पर वाटर मार्क, इसके ऊपर क्लिक करके इसके ऊपर एक बार क्लिक कर देना, इसको ऑन करके आप मॉडल को एडिट कर सकते हैं अपना।
इसको अपने साथ में अपना नाम वगैरह भी डाल सकते हैं यहाँ पर इसको निकाल कर। और आप मॉडल को ऑन करेंगे तो जो भी फ़ोटो आप लेंगे इस फ़ोन में, इस फ़ोन का मॉडल बताएगा। ये देख सकते हैं फ़ोटो के ऊपर यहाँ पर मॉडल बता रहा है ना, इस तरह से मॉडल बताएगा। इसके बाद डेट एंड टाइम को ऑन करेंगे तो किस डेट पर किस टाइम पर फ़ोटो क्लिक किया है वो फ़ोटो के ऊपर यहाँ पर बताएगा। कुछ इस तरह से एग्जाम्पल आपको यहाँ पर दिख रहा है। और फ़ॉन्ट के साइज़ को आप यहाँ पर छोटे बड़े कर सकते हैं और बीच में आना चाहिए या राइट लेफ्ट आप यहाँ पर ये कर सकते हैं। वाटरमार्क फ़ोटो के कहाँ बताना चाहिए। बैक आने के बाद आपको यहाँ पर इसी कैमरा सेटिंग्स में नीचे आना है और नीचे आना है वीडियो स्टेबलाइजेशन ये ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना दोस्तों, आपका वीडियो स्टेबल रहेगा, वीडियो अच्छा रिकॉर्डिंग होगा दोस्तों, आपका वीडियो शेक नहीं होगा। ग्रिड लाइन्स को ऑन करेंगे तो आप कैमरा ऐप ओपन करेंगे तो आपको लाइन्स दिखेंगे, उन लाइन्स को देखकर आप पता कर सकते हैं अपने फ़ोन को आपने कितना सीधा पकड़ा है। इसके बाद यहाँ पर शूटिंग मेथड्स में आना है, ये प्रेस वॉल्यूम की टू मतलब आप कैमरा ऐप ओपन करके यहाँ पर आप इस पर सेट करके रखेंगे तो कैमरा ऐप ओपन करके वॉल्यूम बटन पर क्लिक करेंगे तो फोटो मोड में आप हैं तो फोटो क्लिक होगा, वीडियो मोड में आप हैं तो वीडियो रिकॉर्डिंग होना शुरू हो जाएगा। इसके बाद आप इस जूम इन और आउट पर सेट करेंगे तो अभी कैमरा ऐप ओपन करके वॉल्यूम बटन पर क्लिक करेंगे तो वॉल्यूम प्लस बटन पर क्लिक करेंगे तो जूम ज़्यादा होगा, माइनस बटन पर क्लिक करेंगे तो जूम कम होगा। इसके बाद यहाँ पर कंट्रोल सिस्टम वॉल्यूम पर सेट करेंगे तो आप कैमरा ऐप ओपन करके वॉल्यूम बटन पर क्लिक करेंगे तो कम ज़्यादा होगा साउंड। तो चलिए इसके बाद वॉइस कमांड्स को भी ऑन कर लेना, मतलब आप इसको ऑन करेंगे तो आप चेस वगैरह बोलेंगे तो ऑटोमेटिक फोटो क्लिक हो जाता है। इसके बाद शो पाल्म ये ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना। अब मान लो आप सेल्फी कैमरा ओपन करके इस तरह से हाथ बताएंगे तो ऑटोमेटिक फोटो क्लिक हो जाता है। बैक आएंगे, आपको यहाँ पर आना है नीचे। आ, तो ये थे इसी Samsung Galaxy A34 5G smartphone के कुछ कैमरा के सेटिंग्स। आपने कुछ गड़बड़ कर दिया, फेल कर दिया सेटिंग्स, तो आपको क्या करना है, रिसेट सेटिंग्स पर क्लिक कर देना है। एक और बार आपको रिसेट पर क्लिक कर देना है। तो जैसे नया स्मार्टफोन आपने लिया था उस वक्त में सेटिंग्स कैसी थी आ, कैमरा की, सारे सेटिंग्स उसी तरह हो जाएंगे। एक और बार ये वीडियो देखकर एक और बार ये सारे सेटिंग्स आप कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों वीडियो, आपको कैसा लगा नीचे कमेंट्स में बता देना। और आप इसी स्मार्टफोन के top 60 plus tips and tricks, interesting hidden features वाला वीडियो देखना चाहते हैं, 60 से ज़्यादा ट्रिक्स बताया हूँ उसी वीडियो में। यहाँ पर जो कैमरा के पास लाइटिंग दिख रही है ये कैसे सेट करें ये भी मैंने बताया है। उस वीडियो की लिंक आपको नीचे मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, नहीं तो 2-4 सेकंड्स के बाद में आपको यहाँ पर एंड स्क्रीन में भी दिखेगा वो वीडियो।